Hello students, welcome to definite success Pathshala. इस पाठशाला में आज मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा लेकर आ रही हूँ class 12th Hindi core की हमारी पूरक पुस्तिका है vitan bhag दो, उसका प्रथम अध्याय है silver wedding. तो आज हम इसको पढ़ने के लिए जा रहे हैं। क्या है ये पाठ, क्या बताया गया है? तो ये पाठ जो हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में आपको बता दें कि ये पीढ़ियों के अंतराल को दिखा रहा है। पुरानी सोच जो होती है वो अपने आप को बदलना तो चाहती है, मगर जो उसके मूल हैं उनको छोड़ना नहीं चाहती। नई पीढ़ी उन पुरानी पीढ़ियों की सोच को समझ नहीं पाती और इसी की द्वंद्व की कहानी है ये पूरी silver wedding. इसके कथानायक हैं यशोधर बाबू यानी कि वाई डी पंत। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इस कहानी को, फटाफट समझते हैं। हम्म तो ये क्या है देखिए, silver wedding मनोहर श्याम जोशी जी की एक प्रमुख कहानी है। ध्यान रखिए ये कहानी यशोधर बाबू की है, लेकिन इसके राइटर यानी कि लेखक है मनोहर श्याम जोशी जी। लेखक ने इस कहानी में सेक्शन ऑफिसर वी डी यानी कि वाई डी ई पंत यानी कि यशोधर पंत के चरित्र चित्रण के माध्यम से आधुनिक पारिवारिक परिस्थितियों को प्रस्तुत करने का सफल प्रयास किया है। यानी कि आजकल की जो आधुनिक पीढ़ी है उसके बारे में प्रयास किया है इन्होंने बहुत कुछ समझाने के लिए, हम्म कि भाई क्यों है भाई पुराने लोगों को वो समझ नहीं रहे, नए लोग उनसे एडजस्ट नहीं हो पा रहे। इसी चीज़ को इस पूरी कहानी में उन्होंने समझाने की कोशिश करी है। यशोधर पंत अपने ऑफिस में आखिरी फाइल को लाल फीता बांधकर अपनी घड़ी के अनुसार, जिसमें पाँच बजकर तीस मिनट हो रहे हैं, आज की छुट्टी करते हैं। यानी कि ऑफिस का पूरा दिन हो गया, अब पाँच बज के पच्चीस मिनट है, उन्होंने अपनी लास्ट फाइल बंद करी और अब छुट्टी कर रहे हैं, अर्थात अब वो ऑफिस से निकल रहे हैं। उनके नीचे काम करने वाले कर्मचारी उनकी वजह से पाँच बजने के बाद भी दफ्तर में बैठने के लिए मजबूर हैं। भाई बड़े ऑफिसर्स नहीं गए तो छोटे वाले कैसे जाएंगे, इसलिए जो उनके नीचे कर्मचारी हैं वो भी बेचारे बैठे हुए हैं। उनकी ये आदत है कि वे अपने कर्मचारियों की थकान दूर करने के लिए कोई मनोरंजक बात जरूरी करते हैं। ये आदत उन्हें अपने आदर्श कृष्णानंद यानी किशन दा पांडे से परंपरा में मिली है कि जब वो वो चाहते हैं कि जो उनके नीचे काम करने वाले कर्मचारी हैं वो उनके साथ सहज से रहें, पूरे दिन की थकान को दूर करना चाहते हैं, तो वो चलते चलते थोड़ा सा मनोरंजक बातें करते हैं। ये सारी बातें उन्हें कहाँ से सीखी? वो उनके ही जो गुरु रहे हैं, जिनको किशन दा, अभी आप आगे पूरी कहानी में पढ़ेंगे, आदर्श है, उनका नाम है कृष्णानंद, लेकिन सब ही उन्हें प्यार से किशन दा कहते हैं। उन्होंने ही उन्होंने ये सारी चीज़ें सीखी हैं।
यशोधर पंत बहुत ही गंभीर काम के प्रति ईमानदार मिलनसार व्यक्ति हैं। कई बार छोटे कर्मचारियों द्वारा की गई गलत बात को भी वे हंसी में उड़ा देते हैं, यानी कि ठीक है, हो गया, चलता है, इस तरीके से। दफ्तर की घड़ी में पाँच बजकर पच्चीस मिनट होते ही वे दफ्तर के अन्य कर्मचारियों की सुस्ती पर कटाक्ष करते हुए कहते हैं, आप लोगों की देखा देखी सेक्शन की घड़ी भी सुस्त हो गई है। यानी कि पाँच बज गया, काम हो गया, तो बाकी लोग जो हैं वो थोड़ा सुस्त हो जाते हैं, तो वो कटाक्ष करते हैं कि आप लोग जितनी सुस्ती से काम कर रहे हैं इसके कारण घड़ी भी सुस्त चलने लगी है। इसी बात को लेकर वे बहस भी करते हैं और हंसते भी हैं। यह उनको ससुराल में शादी में मिली थी। बातों बातों में यह पता चलता है कि यशोधर पंत की शादी 6 फरवरी 1947 को हुई थी। सभी कर्मचारी यशोधर को शादी की बधाई देते हैं, क्योंकि जिस दिन ये बधाई, जिस दिन का ये बात चल रही है उस ही दिन 6 फरवरी है और आज से ठीक 25 साल पहले जो है उनकी शादी हुई थी। ये बात जैसी कर्मचारी को पता चलती है कि भाई आज आपकी वेडिंग है और 25 साल हो गए हैं तो silver wedding है, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई। एक कर्मचारी चहक कर कहता है, many happy returns of the day sir, आज तो आपका silver wedding है, शादी के 25 साल पूरे हो गए हैं। सेक्शन के सभी कर्मचारियों की जिद पर यशोधर बाबू उन्हें दस दस के तीन नोट निकाल कर देते हैं। अब भाई silver wedding है तो सबको चाय नाश्ता ट्रीट चाहिए, तो भाई सब बहुत ज़्यादा जिद करते हैं, नहीं चाहिए चाहिए ट्रीट चाहिए, टॉफ़ी, मतलब जो होता है मोस्टली पार्टी चाहिए, तो वो दस दस के तीन नोट यानी कि कितना हो गया, तीस रुपए निकाल कर देते हैं। परंतु इस चाय पार्टी में स्वयं शामिल नहीं होते। चाय पार्टी दे तो दी मगर स्वयं निकल कर चले जाते हैं, उसमें शामिल नहीं होते। उनका मानना है कि उनके साथ बैठकर चाय पानी और गप करने में वक्त बर्बाद करना किशन दा की परंपरा के विरुद्ध है। उन्हें लगता है कि फालतू से गप में करने बैठने से समय वेस्ट होता है, इसलिए वो इस चीज में बिलीव नहीं करते हैं। और ये बात उन्हें किसने सिखाई है? किशन दा ने। <coughs> सॉरी। यशोधर पंत मूलतः अल्मोड़ा के रहने वाले हैं। अब यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से समझना शुरू कीजिएगा, उनकी आदतें, उनकी सारी चीज़ें, क्योंकि इन्हीं से संबंधित प्रश्न भी आएंगे आपके पास, एमसीक्यूज भी पूछे जाएंगे और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आएंगे। तो चैप्टर को आप एक बार समझ लो अच्छे से, तो क्वेश्चन कहीं से भी आए आपको परेशानी नहीं आएगी। तो अब देखिए यहाँ पर है यशोधर पंत जो हैं वो अल्मोड़ा के रहने वाले हैं। उन्होंने वहीं के रेमजे स्कूल में मैट्रिक की परीक्षा पास की है। मैट्रिक के पश्चात वे पहाड़ से उतरकर दिल्ली आ गए। मैट्रिक करने के बाद पहाड़ से उतरकर दिल्ली आ गए, अर्थात उन्होंने अपना होम टाउन छोड़ दिया और उसके बाद वो दिल्ली चले आए।
दिल्ली में उन्होंने किशन दा के घर पर शरण ली। अब कहाँ पर आए रहने के लिए? अब चूंकि किशन दा भी उन्हीं के एरिया के रहने वाले थे तो वहां से आने वाले सभी लोगों को, हिमाचली लोगों को वो अपने घर में शरण देते थे, तो वो किशन दा के यहाँ ही रहने लगे। किशन दा कुंवारे थे और पहाड़ से आए हुए कितने ही लड़के ठीक ठिकाना होने से पहले उनके यहाँ रहे थे। तो मतलब हिमाचल से आने वाले जितने लोग थे वो उनके यहाँ आ जाते थे, रहते थे, जब तक उनको सही से रहने की जगह नहीं मिल जाती थी। वहां वे सभी मिलकर पकाते और खाते थे। अब चूंकि वो कंवारे थे, उनको ऑफिस से घर मिला हुआ था, बड़ा घर था, आइए सब लोग रहिए, अपने आप पकाइए, अपने आप रहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं थी। जब तक नौकरी के लिए सही उम्र हो यशोधर हर किशन दा के यहाँ रसोइयाँ बन के रहे। अब चूंकि मैट्रिक पास करके आए थे तो नौकरी लगने के लिए भी अपनी एक एज की रिक्वायरमेंट होती है, वो एज यशोधर जी की नहीं थी क्योंकि वो मैट्रिक पास करके आए थे। इसलिए जब तक वो आए, तब जब जब तक उनकी वो उम्र होती तब तक क्या हुआ, तब तक उनको वहां पर रसोइयाँ बन के रहना पड़ा। किशन दा के यहाँ यशोधर बाबू एक कुक यानी कि रसोइयाँ बनकर रहे थे जब तक उनकी नौकरी लायक उम्र नहीं हो गई थी। बाद में किशन दा ने अपने ही नीचे यशोधर को नौकरी दिलाई और दफ्तरी काम में उनका मार्गदर्शन भी किया। तो कहने का क्या मतलब हुआ, फिर उसके बाद जब उम्र हो गई तो अपने नीचे नौकरी दिला दी और कैसे काम करना है इस चीज के लिए उनको गाइड भी किया। आजकल यशोधर दफ्तर पैदल आने जाने लगे हैं। कहाँ, अब ये तो पास्ट का बताया था, अब फिर से हम प्रेजेंट में आ गए। अब आजकल कैसे आते जाते हैं वो, पैदल। उनके बच्चे नहीं चाहते कि उनके पिता साइकिल पर दफ्तर जाएं। भाई वो साइकिल चलाते थे तो उन्हें अब बच्चों को, अब बच्चे बड़े हो गए, उन्हें नहीं भाई इतने है सब कुछ है तो आप भाई गाड़ी से जाइए, लेकिन नहीं, वो साइकिल से ही जाते थे। तो उन्होंने बोला कि नहीं साइकिल आप नहीं चलाओगे, तो फिर उन्होंने कहा ठीक है हम पैदल जाएंगे। उनके बच्चे अब आधुनिक युवा हो गए हैं। बच्चे चाहते हैं कि पिताजी स्कूटर ले लें, जैसे मैंने बताया गाड़ी से जाएं तो वो स्कूटर से जाएं, लेकिन स्कूटर वो चलाते नहीं। लेकिन पिताजी को स्कूटर निहायत ही बेहुदा सवारी मालूम होती है, उनको यशोधर जी को वो स्कूटर बिल्कुल ही नापसंद है। कार वे अभी लेने की स्थिति में नहीं थे। दफ्तर से आते समय यशोधर बाबू प्रतिदिन बिरला मंदिर जाते हैं, मतलब दफ्तर से निकलते हैं और कहाँ जाते हैं, बिरला मंदिर। आप सभी जानते होंगे दिल्ली में बिरला मंदिर, हाँ जाते हैं। वहीं उद्यान में बैठकर कोई प्रवचन सुनते तथा स्वयं भी प्रभु का ध्यान लगाने लगते। बच्चों और पत्नी को यह बात बहुत अखरती थी। सिद्धांत के धनी किसनदा की भांति यशोधर बाबू भी इस आलोचना को अनसुना कर देते। अब भाई बच्चों आप सीधे घर आइए, वो मंदिर जाते हैं, वहां प्रवचन सुनते हैं, तो ये सारी बातें ना पत्नी को अच्छी लगती थी ना बच्चे को। लेकिन किशन दा के नक्शे कदम पर वो चल रहे थे और वो ये सारी चीजें छोड़ नहीं सकते थे।
बिरला मंदिर से पहाड़गंज आते समय वे घर के लिए साग सब्जी खरीद लाते, पहाड़गंज जाते वहां से सब्जियां खरीद लेते। किसी से अगर मिलना भी है तो वे इसी समय मिलते। घर वे आठ बजे पहुंचते। देखिए पाँच बज के पच्चीस मिनट से ऑफिस से निकले थे, लेकिन घर पहुंच रहे हैं आठ बजे। उस दौरान वो कहाँ जा रहे हैं? बिरला मंदिर जा रहे हैं, वहां बैठ के प्रवचन सुना, फिर पहाड़गंज आए, पहाड़गंज से सब्जियां खरीदी और फिर वे घर पहुंचते हैं। घर लौटते समय उनकी निगाह उस स्थान पर पड़ती जहां कभी किशन दा का तीन बेडरूम वाला क्वार्टर हुआ करता था और जिस पर इन दिनों एक छह मंजिला इमारत बनाई जा रही थी। तो अब जब वो आए थे वापस, क्या नाम, जब अपने घर अल्मोड़ा से यहाँ आए तो किशन दा के घर पे रहते, तो वहाँ पर जब ये वापस दफ्तर से लौट रहे थे घर, पहाड़गंज से सब्जी लेकर लौटने लगे, तो रास्ते में उन्होंने किशन दा के उसी क्वार्टर की वाली जगह देखी ये जहाँ पर ये पहले किशन दा रहते थे। अब तो यहाँ किशन दा नहीं है। क्या हुआ उनके साथ अभी आगे आप पार्ट में देखोगे ए, लेकिन अब उसके क्वार्टर की जगह पर सिक्स मल्टी ई स्टोरी बिल्डिंग बनाई जा रही थी, यानी कि छः मंजिला इमारत बनाई जा रही थी। यशोधर बाबू को बहुत बुरा लगता है। यशोधर बाबू के घर देर से लौटने का बड़ा कारण यह है कि पिछले कई वर्षों से यशोधर बाबू का अपनी पत्नी और बच्चों से छोटी-छोटी बातों को लेकर अक्सर मतभेद होने लगा है और इसी वजह से वे अब घर जल्दी लौटना पसंद नहीं करते। जब बच्चे छोटे थे तब वे उनकी पढ़ाई लिखाई में मदद किया करते थे। अब भाई क्या है, बच्चे बड़े हो गए, जॉब लग गया, आ, पत्नी का भी जो आ, सोचने का तरीका था वो भी बच्चों के साथ ढलने लगा। अब वो जल्दी घर आएँ तो क्या करें, क्योंकि घर आते हैं, चीज़ें देखते हैं, बोलते हैं, तो वो एक मनमुटाव होने लगा साथ में। तो इस वजह से अब वो घर जल्दी आना ही नहीं चाहते। जब तक बच्चे छोटे थे तो पढ़ाई लिखाई है, इन सारी चीज़ों में मदद किया करते थे, इसलिए वो सीधे ऑफिस से घर आ जाया करते थे और बच्चों की मदद करते थे। लेकिन अब उन वो इस झगड़े से और बातों से बचना चाहते हैं, इसलिए जल्दी घर आना नहीं चाहते हैं। अब बड़ा लड़का भूषण एक प्रमुख विज्ञापन संस्था में नौकरी करने लगा है। अब ध्यान रखिए, उनका पहला लड़का सबसे बड़ा भूषण कहाँ कर रहा है? एक विज्ञापन कंपनी अर्थात एडवर्टाइजिंग कंपनी में जॉब कर रहा है। उसे वहाँ डेढ़ हजार प्रति माह सिक वेतन मिलता है। कितना? फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ। आप अभी अगर आज के हिसाब से देखोगे तो बहुत कम है, लेकिन अब आप पीछे जाओ, 1947 में उनकी शादी हुई है, उसके 25 साल बाद आप अगर आओगे तो कब हुआ ये? ये हो जाएगा आपका सेवेंटीज़ के टाइम की बात। तो सेवेंटीज़ के टाइम में डेढ़ हज़ार रुपये बहुत होता है। हुँ? दूसरा बेटा दूसरी बार आईएएस की परीक्षा की तैयारी कर रहा है। तो दूसरा बेटा क्या है, वो आईएएस की तैयारी कर रहा है। यशोधर बाबू के लिए ये समझ सकना मुश्किल हो रहा है कि जब पिछले वर्ष उसका नाम एलाइड सर्विस की सूची में आया था तब उसने ज्वाइन करने से क्यों इनकार कर दिया था। अब उसका नाम किस में आया था, एलाइड सर्विसेज। एलाइड सर्विसेज क्या होती हैं, जो दूसरे लोगों को सेवा प्रदान करने वाली जो जॉब्स होती हैं उसमें नाम आया था, तो उस लड़के ने नहीं लिया, जिस जो आईएएस कर रहा है उसने नहीं लिया, ये चीज़ उनको पसंद नहीं आई, उसने वो नाम अलग छोड़ के दोबारा आईएएस की परीक्षा देने का निश्चय किया। ज्वाइन करने से क्यों इनकार? उसका तीसरा बेटा स्कॉलरशिप लेकर अमेरिका चला गया है। अब तीसरा बेटा कहाँ है, वो अमेरिका जा चुका है। उनकी एकमात्र बेटी को कोई भी वर पसंद नहीं आ रहा है तथा वह सभी प्रस्तावित वर अस्वीकार कर रही है। अब उनकी एक बेटी है, तो कितने हो गए, तीन बेटे एक बेटी। ध्यान रखिए, प्रश्न पूछा जाएगा तीनों बेटे कहाँ हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। बेटी क्या कर रही है ये भी, तो उसको जितने भी शादी के लिए प्रस्ताव आ रहे हैं उन सभी को वो मना करती जा रही है। यशोधर बाबू अपने बच्चों की तरक्की से खुश तो हैं, परंतु कभी-कभी उन्हें ऐसा भी अनुभव होता है कि यह खुशहाली भी किसी काम की ई, ई जो अपने को ही पराया पेन पैदा कर दे। तो अब क्या है, जो बड़ा लड़का है उसको पंद्रह सौ रुपये लगता मिलता है। तो हमारे यशोधर बाबू ने बहुत मेहनत करी इतने टाइम जाके अब उन्हें फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में, जो चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, उन्हें मिलना शुरू हुआ। और बच्चे को नौकरी लगते ही इतना पैसा मिल रहा है तो उन्हें वो कहीं ना कहीं ये चीज़ थोड़ी सी अखरती है कि इतना सारा पैसा एक बैग क्यों मिल रहा है। और दूसरा कारण ये है कि इतना पैसा जो मिल रहा है वो कहीं ना कहीं अपनों के बीच में एक दूरियां सा पैदा कर रहा है। अब इसका कारण क्या है ये आपको भी आगे पता चलेगा। जब उनके बच्चे गरीब रिश्तेदारों की उपेक्षा करते हैं तो उन्हें बहुत बुरा लगता है। यहाँ पे उनके फूफा बुआ फूफा की बात हो रही है। उनकी पत्नी अपने मूल संस्कारों से किसी तरह से आधुनिक नहीं है, फिर भी मात्र सुलभ मजबूरी ही में उन्हें अपने बच्चों की नज़र में आधुनिक बनना पड़ा है। पत्नी को यह मलाल है कि संस्कारों को निभाने के कारण उन्हें परिवार के कार्यों के बोझ तले दबना पड़ा है। उनकी दृष्टि से ये सब पारिवारिक संस्कार अब ढोंग और ढकोसले हो गए हैं। अब क्या है कि पिता के साथ तो मतभेद चल रहे हैं, लेकिन जो पत्नी है यशोधर बाबू की, वो अपने बच्चों के साथ हैं। कहने का तात्पर्य है कि बच्चों के साथ जो आधुनिकता आई है वो आधुनिकता उन पत्नी ने अपनाई है, क्योंकि उनका ये मानना है कि जब से उनकी शादी हुई परिवार के सारे संस्कार बोझ सब कुछ उन पर पड़ा, जिसकी वजह से वो खुलकर अपने जीवन को व्यतीत नहीं कर पाई। और अब उनका मानना है कि ये सारे संस्कार ढोंग रहे जिन्होंने सिर्फ उन्हें दबाने का ही काम किया है।
तो अब जो है कट स्लिप ब्लाउज पहनना, बालों को कटाना, सैंडल पहनना जैसे ये जो कार्य वो कर रही हैं, ये यशोधर बाबू को पसंद नहीं आता। जो हम सेवेंटीज़ की बात करें, उस समय ये आधुनिकता के लिए बहुत ही बड़े पायदान थे, माने जाते थे। तो जो उनकी पत्नी ये सारे काम कर रही थी वो यशोधर बाबू को पसंद नहीं आते थे, लेकिन बच्चों के साथ ही उनको रहना है, तो इस वजह से उन्होंने इस आधुनिकता को अपनाना सही समझा। बाब यशोधर बाबू पत्नी की इसी आधुनिकता का कई बार मजाक उड़ा देते थे, परंतु असल बात तो यह है कि तमाशा तो स्वयं उनका ही बन रहा था। तो ये जो उनकी बीबी जो है मजा जो आधुनिक हो रही थी, तो कई बार कहते ना मजाक उड़ाते रहते, तंज कर देना, इसी वजह से पत्नी से भी उनकी थोड़ी सी अब अनबन रहने लगी थी। तो कहीं जो ये तंज करते थे तो कहीं ना कहीं वो इनडायरेक्टली अपना ही मजाक उड़ा लेते, क्योंकि वो बदलते समय के साथ ढल नहीं रहे थे। बीबी ढल चुकी थी, जो समय कहते हैं ना परिवर्तन प्रकृति का नियम है, अगर परिवर्तित परिवर्तन हो रहा है तो हमें उसके साथ ढलना चाहिए। मगर यशोधर बाबू अपने पुराने मूल्यों को नहीं छोड़ पा रहे थे, इसलिए वो बदल नहीं पा रहे थे। मगर पत्नी ने ये सारी चीज़ों को सही तरीके से समझा और वो अपने आप को ढालने में कामयाब रही। कई बार यशोधर बाबू को लगता कि वे भी किशन दा की तरह घर गृहस्थी का यह सब बवाल छोड़कर जीवन को समाज के लिए समर्पित कर देते तो ज्यादा अच्छा होता। किशन दा ने क्या किया, उन्होंने समाज सेवा के लिए अपने जीवन को समर्पित कर दिया, उन्होंने कभी शादी ही नहीं करी। तो उनको ये लगता है यशोधर जी को कि मैं भी किशन दा की तरह अगर ये सारी घर गृहस्थी छोड़ दूं और अपने जीवन को समाज के लिए समर्पित कर दूं तो ये ज्यादा अच्छा रहेगा। उनको यह भी ध्यान है कि किशन दा का बुढ़ापा ज्यादा सुखी नहीं रहा। कुछ साल वे राजेंद्र नगर में किराए पर रहे और फिर अपने गांव लौट गए, जहां साल भर बाद उनकी मौत हो गई। जब यशोधर बाबू ने उनकी मृत्यु का कारण पूछा तो किसी ने यही जवाब दिया, जो हुआ होगा, यानी ये पता नहीं क्या हुआ। यशोधर बाबू वो यह भी स्वीकार करते हैं कि उनके बीवी बच्चे उनसे अधिक समझदार और सुलझे हुए हैं। तो अब क्या हुआ, जिन अब यशोधर बाबू जो हैं वो किशन दा को बहुत मानते हैं। किशन दा जी ने कभी भी जो है वो अपने भविष्य के लिए नहीं सोचा, शादी नहीं करी, जो था वो उसी समय प्रेजेंट समय में जिया और ख़त्म हो गए। अब भाई नौकरी से रिटायर हुए तो उनको नौकरी जो सरकारी घर था वो भी छोड़ना पड़ा। अब छोड़ने के बाद क्या करते, छोड़ने के बाद उनको उन्होंने राजेंद्र नगर पे एक फ्लैट लिया, कुछ समय तक वहाँ रहे। फिर भाई कितने टाइम तक, भाई कहते हैं ना उम्र बढ़ती है तो किसी के साथ की ज़रूरत पड़ती है, अब उनको साथ की ज़रूरत थी तो वो चले गए अपने गांव और वहाँ फिर एक साल बाद उनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु कैसे हुई, क्या हुआ, किसी को नहीं पता। जब उनसे पूछा जाए जो हुआ होगा, मतलब जो हुआ होगा मतलब सीधे सीधे ये है कि पता नहीं कि क्या हुआ, किस कारण से उनकी मृत्यु हुई।
अब यहाँ पर जो है यशोधर बाबू का मानना ये है, क्योंकि देखिए यशोधर बाबू थोड़ा सा कंफ्यूज इसलिए हैं क्योंकि वो पुरानी चीज़ों को छोड़ नहीं पा रहे, बड़ों आगे वाले को ले नहीं पा रहे और वो द्वंद्व में फंसे हैं, इसीलिए वो पत्नी और बच्चों को ज़्यादा सुलझा मानते हैं कि कहते हैं ना, दो नाव में पैर रखने से अच्छा है कि आप एक पाँव में, एक नाव में रहो। यशोधर बाबू इस समय दो नाव में पैर रखे हैं, इसलिए वो द्वंद्व में है, नहीं समझ पा रहे, अपने आप में कंफ्यूज हैं, कोई चीज़ों के साथ एडजस्टमेंट नहीं कर पा रहे, जबकि उनकी पत्नी और बच्चे एक नाव में आ चुके हैं और उन्हें पता है कि उन्हें करना क्या है, इसीलिए वो अपने पत्नी और बच्चों को ज़्यादा सुलझा हुआ और समझदार समझते हैं। बच्चों को पिताजी की इस गलती का अफसोस है कि अब्बा ने ए डीडीए फ्लैट के लिए पैसा ना भरकर बहुत बड़ी भूल की है, परंतु यशोधर बाबू को किशन दा की यह उक्ति अधिक ठीक लगती है कि मूर्ख लोग वक्त बनाते हैं और सयाने उनमें रहते हैं। तो अब क्या हुआ भाई, जब हम सरकारी नौकरी करते हैं तो सरकार की तरफ से फ्लैट मिलता है, तो वो यशोधर बाबू उनकी पूरी फैमिली जो है वो उसी सरकारी फ्लैट में रह रही है भाई जब तक यशोधर बाबू का है। लेकिन जब जॉब जाएगी तो उसके बाद तो रहने का कोई ठिकाना चाहिए ना भाई। इंसान जब रिटायरमेंट होगा, रिटायर हो जाएगा तो उसके बाद तो उसका सरकारी फ्लैट चला जाएगा, अब उसके बाद वो कहाँ रहे। तो डीडीए के फ्लैट उस समय जो है ना हम इतनी आसानी से नहीं परचेस कर सकते थे प्रॉपर्टी। उस समय क्या होता था, फ्लैट्स के लिए काफ़ी पेपर वर्क लगता था, आपको पहले पैसे भरने पड़ते थे, फिर लॉटरी निकलती थी, फिर आपके पास फ्लैट हो पाता था। अगर लॉटरी में तो पहले आपको थोड़ा पैसा जमा करना पड़ता था। अभी भी है, अगर आप सरकारी ज़मीन पर के पे फ्लैट लेना चाहते हो तो प्रोसीजर यही है, लेकिन आजकल प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ बहुत इजीली अवेलेबल हो जाती हैं, आप रजिस्ट्री परचेज कर लो, रजिस्ट्री करा लो। तो वही चीज़ है, डीडीए का फ्लैट, डीडीए का फ्लैट जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से, दिल्ली स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से निकला था, तो वो उन्होंने नहीं लिया, उसके लिए पैसा नहीं भरा। उनका मानना क्या था, वो किशन दा की सोच पे ही चल रहे थे। क्या सोचती उनकी कि भाई मूर्ख घर बनाते हैं और सयाने उसमें रहते हैं कि तुम अभी फ्लैट अपनी कमाई से फ्लैट बनाओगे और तुम्हारे बच्चे ऐश करेंगे, इसीलिए उन्होंने डीडीए का फ्लैट नहीं लिया था और जिससे उनके बच्चे काफी खफा भी थे। जब तक सरकारी नौकरी तब तक सरकारी क्वार्टर, रिटायर होने पर गांव का पुश्तैनी घर है, परंतु यशोधर बाबू का पुश्तैनी घर टूट फूट कर खंडर बन चुका होगा, यह भी वे खूब जानते थे। मतलब ये पता है कि रिटायरमेंट के बाद जब सरकारी क्वार्टर छूट जाएगा तो कहाँ रहेंगे, पुश्तैनी घर भी नहीं है, जाएं तो कहाँ जाएं। बिरला मंदिर में प्रवचन सुनते समय जब जनार्दन शब्द उनके कानों में पड़ा तो उन्हें अपने जीजा जनार्दन जोशी की याद आई। ठीक है, क्या नाम था उनके जीजा का नाम? जनार्दन जोशी। नाम याद रखिएगा, फिर से अंडरलाइन कर रही हूँ, बहुत जरूरी है।
आजकल उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वे उन्हें मिलने के लिए अहमदाबाद जाना चाहते हैं। कहाँ रहते हैं उनके जीजा? अहमदाबाद में वो जाना चाहते हैं। जीजा का हालचाल जानना वे अपना कर्तव्य समझते हैं। बच्चों से भी वे ऐसी अपेक्षा रखते हैं कि वे भी पारिवारिकता के प्रति रुचि लें, परंतु पत्नी और बच्चों को यह बात मूर्खतापूर्वक लगती है। जहां वो खुद जुड़ना चाहते हैं बच्चों अपने पुराने रिश्तेदारों के साथ, तो बच्चों से भी ये चाहते हैं कि भाई रिश्तों के रिश्तेदारों के साथ जुड़ें, लेकिन बच्चों को ये नहीं पसंद है। हद तो तब हो गई जब कमाऊ बेटे ने यहाँ यहाँ कह, कहा कि आपको बुआ के यहाँ भेजने के लिए पैसे मैं तो नहीं दूंगा। अब बच्चों से बोला कि भाई तुम्हें बुआ के यहाँ चलना चाहिए, उनको मदद करनी चाहिए, तो बच्चों ने साफ मना कर दिया, हम तो नहीं जा रहे और आपको जाने के लिए पैसे हम नहीं दे रहे। जब भी यशोधर बाबू कोई काम करते थे तो किशन दास से सलाह जरूर लिया करते थे और वे अपेक्षा अपने बच्चों से भी रखते हैं, परंतु बच्चे कहते हैं अब्बा आप तो ओ हद करते हो, जो बात आप जानते ही नहीं आपसे क्यों पूछें। भाई देखिए क्या था, किशन दा जो हैं वो यशोधर जी के गुरु थे, तो यशोधर जी जो कुछ भी करते किशन दा से सलाह जरूर लेते, लेकिन अब यही चीज वो चाहते थे कि उनके बच्चे करें। भाई देखिए बहुत सारी चीज़ों में हमें नॉलेज होती है, बहुत सारी नहीं होती, तो वही चीज़ बच्चे कहते कि जब आपको पता ही नहीं है इस चीज़ के बारे में तो हम आपसे क्या सलाह लें। तो मगर वो कहते थे नहीं, जो भी तुम्हें करना है पहले मुझसे सलाह लो, मुझसे पूछ लो। तो ये बच्चों का मानना था। यशोधर बाबू को यह अनुभव होने लगा कि बच्चे अब उनके अनुकूल नहीं सोचते हैं, इसलिए बच्चों का ये प्रवचन सुनकर वे सब्जी मंडी चले जाते हैं। वे सोचते जा रहे थे कि उन्हें भी अच्छा लगता अगर उनके बेटे बड़े होने पर अपनी ओर से यह प्रस्ताव रखते कि दूध लाना, राशन लाना, सीजीएचएस डिस्पेंसरी से दवा लाना, सदर बाजार जाकर दालें लाना, डिपो से कोयला लाना आदि ये सब काम आप छोड़ दें, अब हम कर लेंगे। मतलब घर की जो बेसिक चीज़ें हैं अगर बच्चे उसकी जिम्मेदारी खुद पर ले लें तो ये यशोधर बाबू को ज़्यादा अच्छा लगता, बनिस्पत इसके कि वो ये बोलें कि नहीं आप ये काम छोड़ दीजिए कोई और कर लेगा। मगर यशोधर बाबू चाहते थे कि बच्चे इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। एक दो बार उन्होंने बच्चों से कहा भी तो घर में कोहराम मच गया। उन्होंने खुद बोला कि भाई ये काम तुम करो, तो घर में जो है कोहराम मच गया, मतलब थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा होने लगा। बस तब से यशोधर बाबू ने यह सब कहना ही बंद कर दिया। जब से बेटा विज्ञापन कंपनी में लगा तब से वे बच्चे कहने लगे, अब्बा हमारी समझ में यह नहीं आता कि इन सब कामों के लिए आप एक नौकर क्यों नहीं रख लेते। कमाऊ बेटा तो नमक छिड़कते यह भी कहता है नौकर की तनख्वाह मैं दे दूंगा।
मतलब कहने का है कि भाई अपना तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं, ऊपर से चूंकि लड़का कमाने लगा है तो वो कह रहा है कि आप एक नौकर रख दो, और उस पर भी एक तो नौकर रख दो तो ये तो उनको बुरा लगा ही, ऊपर से बोल रहे हैं कि उसकी तनख्वाह हम दे देंगे। तो ये यशोधर बाबू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था। वो चाहते थे कि घर के काम उनके द्वारा या उनके बच्चों के द्वारा संपन्न किए जाएं, लेकिन बच्चे ये चाहते थे कि भाई एक सर्वेंट अगर रख लिया जाए तो वो ये सारे छोटे मोटे काम निपटा सकता है, बाकी हम सब अपनी अपनी जॉब करते हैं ज़्यादा। जैसे यशोधर बाबू तो काम भी तो अपनी जॉब कर रहे हैं, बच्चे अपनी जॉब कर रहे हैं, सबके लिए ईजी रहेगा। लेकिन उनका मानना था कि नहीं, ये काम घर वालों को ही करना चाहिए। यशोधर बाबू को अपने बेटे की यह बात चुभती है कि उसने अपनी नौकरी के रुपए कभी अपने पिता के हाथ में नहीं रखे, बल्कि अकाउंट ट्रांसफर द्वारा सीधा बैंक में चले जाते हैं। वे सोचते हैं कि अगर उसे ऐसा ही करना था तो क्या वह अपने पिता के साथ जॉइंट अकाउंट नहीं खोल सकता था। हद तो तब हो गई जब बेटे ने पिता के क्वार्टर को अपना बना लिया। अब क्या था यहां पर समझिए, पहली चीज क्या है कि उनको ये भी चुभती थी कि भाई सैलरी आई तो बेटे ने कभी भी पिता के हाथ में नहीं रखी, वो सीधे सीधे ऑफिस से उनके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती थी लड़के की। तो ये चीज़ भी उनको चुभती थी कि भाई ठीक है अगर अकाउंट खोला था तो कम से कम मेरे साथ जॉइंट अकाउंट खोल लेता, उसने अपना पर्सनल अकाउंट खोला। इस बात की मतलब देखिए ये आ, सिर्फ क्या है, सोच का एक अंतराल है, ध्यान रखिएगा। जो पुराने लोग हैं वो अपने बड़े बुजुर्गों के साथ उनके छत्र छाया में, अब बड़े जो आज की नई पीढ़ी है वो उसे लगता है कि नहीं हम सब कर सकते हैं, तो वो ठीक है कि जो दोनों लोग सोच रहे हैं वो सही है, मगर सबसे बड़ी बात है कि इन दोनों का आपस में आना कि जो किशन दा जो करते थे वो यशोधर बाबू छोड़ नहीं पा रहे और नई पीढ़ी को यशोधर बाबू समझ नहीं पा रहे और नई आधुनिक पीढ़ी अपने पिता को नहीं समझ पा रही। यही इस पूरी कहानी का द्वंद्व है जो आपको जगह जगह देखने के लिए, चाहे वो नौकर वाली बात हो, चाहे अकाउंट वाली बात हो, सैलरी वाली बात हो, आधुनिकता वाली बात हो, अभी आगे आप पार्टी को लेकर भी सुनोगे तो कई ऐसी बातें हैं जहां पर द्वंद्व ये साफ तौर से आपको दिखाई देगा। अब क्या हद तो तब हो गई जब बेटे ने पिता के क्वार्टर को अपना बना लिया, यानी कि यशोधर बाबू जिस पूरी फैमिली जिस क्वार्टर में रह रही थी वो सरकारी क्वार्टर था जो यशोधर बाबू को मिला हुआ था। अब क्या हुआ, बेटे ने अपना बना लिया का तात्पर्य यह नहीं है कि लिखा लिया, भाई सरकार की क्वार्टर कोई नहीं लिखा सकता। बात यह है कि अब उस घर पर भी क्या होगा क्या नहीं होगा वो बेटे की मर्जी चलने लगी थी। वह तो अपना वेतन अपने ढंग से अपने घर पर खर्च करता था, कभी कारपेट, कभी पर्दे, कभी सोफा सेट, कभी डनलप वाला डबल बेड और कभी श्रृंगार मेज घर में लाए जा रहा था। यानी कि घर में अब आधुनिकता के, सहूलियत के, सुविधा के सामान आ रहे थे उस घर में जो यशोधर बाबू को उनकी नौकरी की वजह से मिला हुआ था, वहां पे बेटे के वेतन से लाई हुई चीजें आने लगी थी।
यह भी बेटे ने कभी नहीं कहा लीजिए पिताजी यह टीवी आपके लिए है। मतलब सामान तो लाए लेकिन कभी ये ना बोले कि ये आपके लिए है, बल्कि यह कहता कि मेरा टीवी है समझे, इसे कोई छुआ ना करे। मतलब अपनी कमाई का ला रहा है तो बोलता था ये मेरा है, कोई छुएगा नहीं। घर में एक नौकर रखने की बात भी चल रही है, नौकर होगा तो इस इनका ही होगा, और पत्नी सुनती मगर नहीं सुन सुनती। मतलब क्या, <coughs> बेटा नौकर रखेगा तो नौकर उन्हीं का होगा, अर्थात उनके काम करेगा। ये सारी बात पत्नी सुन रही है लेकिन तब भी नहीं सुनती, अर्थात अनसुना कर देती। यही सब सोचते हुए वे खुद ही सड़कों और टूटे हुए क्वार्टरों के मलबे में पटे हुए रास्तों को पार करके उस क्वार्टर में पहुंचते हैं। बाहर बदरंग तख्ती में उनका नाम लिखा वाई डी पंत। अब क्या है, वो सब कुछ सोचते हुए पहाड़गंज से जो सब्जी लेकर आ रहे थे, ये सारी चीजें वो रास्ते में सोचते हुए चले आ रहे थे और सब कुछ खाली प्लॉट सब कुछ पार करते हुए जिस घर के सामने बदरंग पट्टी पे आकर रुके, उस पट्टी पे नाम लिखा था वाई डी पंत, यानी कि यशोधर पंत। घर पहुंचते यशोधर बाबू को एक बार तो लगा कि वह किसी गलत जगह पर पहुंच गए हैं। मतलब क्यों? क्योंकि उस घर में उस समय पार्टी चल रही थी, क्योंकि उस समय उनकी ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी शादी की, इस उपलक्ष्य में घर में पार्टी चली, इसलिए उन्हें ऐसा लगा कि वो कहीं और पहुंच गए हैं। घर के बाहर एक कार और कुछ स्कूटर मोटरसाइकिलें खड़ी हैं, कुछ लोग विदा ले रहे हैं। बाहर बरामदे में काजर, कागज की झालरें गुब्बारे लटक रहे हैं, जैसे पार्टी डेकोरेशन होता है। रंग बिरंगी रोशनियां जल रही थी। फिर उन्हें अपना बेटा भूषण पहचान में आया जो अपने बॉस को विदा कर रहा था। बड़ा बेटा भूषण था ना, वो अपने बॉस को विदा कर रहा था, मतलब पार्टी को काफी देर से पहुंचे ना, तो तब पार्टी ओवर होने पे आ गई थी। उनकी पत्नी और बेटी भी कुछ मेमसाबों को विदा कर रही थी। बेटी ने जीन्स और बिना बाजू का टॉप पहन रखा था, यानी कि कट स्लीव या स्लीवलेस जिसे आप कहते हैं, वो टॉप पहना था और उसने सैंडल्स पहनी हुई थी, जीन्स पहनी थी। यशोधर बाबू ने उसे ऐसे कपड़ों में कई बार मना किया है, लेकिन वह इतनी जिद्दी है कि ऐसी ही वेशभूषा को पहनती है और माँ भी उसी के साथ देती है। मतलब यशोधर बाबू को लड़कियों का जीन्स पहनना, इस तरह के कपड़े पहनना नहीं पसंद, वो मना करते, लेकिन उनकी बेटी इसी तरह के पहनती और माँ भी धीरे धीरे उसी आधुनिकता को अपना रही थी। जब कार वाले विदा हो गए तो यशोधर बाबू घर पहुंचे तो बड़े बेटे ने झिड़की सी सुनाई, अब्बा आप भी हद करते हैं, silver wedding के दिन साढ़े आठ बजे घर पहुंचे, अभी तक मेरे बॉस आपकी राह देख रहे थे। शर्मीली हंसी के साथ यशोधर बाबू बोले, हम लोगों के यहाँ silver wedding कब से होने लगी? यानी शादी की पच्चीसवीं सालगिरह की पार्टी थी, उनको घर जल्दी आना चाहिए था, लेकिन वो डेली के टाइम से और लेट पहुंचे। तो बेटे ने शिकायत करी तो उन्होंने बोला कि भाई कब से, भाई आजकल ये जो silver wedding है और ये बर्थडे पार्टीज हैं, बहुत सारी होने लगी, पहले ये सारी चीज़ें नहीं हुआ करती थी। तो यही चीज़ यशोधर बाबू ने बोली कि भाई हमारे यहाँ silver wedding कब से होने लगी, अर्थात हमारे यहाँ पार्टीज कब से होने लगी, पहले तो नहीं होती थी। जब से तुम्हारा बेटा कमाने लगा है, किसी रिश्तेदार ने कहा। भाई उन्होंने ये चीज़ कही तो किसी रिश्तेदार ने पलट के बोला कि जब से तुम्हारा बेटा कमाने लगा है तब से silver wedding की पार्टी होने लगी है। यशोधर बाबू इस बात से भी खफा है कि घर में भूषण रिश्तेदारों के लिए विस्की लाया। जब भूषण अपने मित्रों को यशोधर बाबू का परिचय करवाता है तो वे सभी उसे many happy returns of the day कहते हैं, तो जवाब में यशोधर बाबू ऊ thank you बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Thank you. अब बच्चों ने विलायती परंपरा केक केक काटने के लिए कहा कि भाई ठीक है, विलायती परंपरा है उस समय कि केक काटना, कि अब वेडिंग एनिवर्सरी मनानी है तो केक तो कट करना पड़ेगा, केक काटने के लिए कहा। यशोधर बाबू को केक काटना बचकानी बात मालूम हुई। उन्होंने संध्या से पहले केक काटने से मना कर दिया। उन्होंने बोला संध्या अर्थात शाम की पूजा से पहले केक काटने के लिए मना कर दिया कि मैं पहले संध्या पूजन करूंगा और उसके बाद केक काटूंगा, और अपने कमरे में चले गए। शाम को पंद्रह मिनट वे संध्या करने में लगाते थे, परंतु आज पच्चीस मिनट लगा दिए। मतलब डेली शाम की पूजा के लिए उनको पंद्रह मिनट लगते थे, आज पच्चीस मिनट लगा दिए। क्यों? क्योंकि वो ये चाहते थे कि मैं जो पूजा कर रहा हूँ इसके दौरान बाहर जितने गेस्ट हैं वो चले जाएं, वो इस पार्टी को एंजॉय नहीं कर रहे थे, इसलिए अवॉइड करने के लिए पंद्रह मिनट की पूजा को पच्चीस मिनट में लगाते हैं। संध्या में बैठे बैठे वे किशनदा के संस्कारों के बारे में सोचने लगा। पीछे आकर पत्नी झिड़कते हुए बोली, क्या आज पूजा में ही बैठे रहोगे? यशोधर बाबू लाल गमछे में ही बैठक में चले आए। भाई देर लगी तो वाईफाई की, चलो भाई तो आ जाते। वो जो लाल गमछा वो डाल के पूजा कर रहे थे वही डाले डाले वो ड्राइंग रूम में पार्टी में चले आए। ये लाल गमछा पहनकर बैठक में आना बच्चों को असहज लग रहा था। अब ना भाई बच्चे हैं, पार्टी है, उनके फ्रेंड्स आए हुए हैं, बॉस हैं, हैं, रिश्तेदार हैं, इस तरीके से आएंगे तो बच्चों को झिझक तो लगेगी, तो उन्हें लगी। खैर बात उपहारों के पैकेट खोलने की चली तो भूषण सबसे पहले पैकेट खोलते हुए बोला, इसे ले लीजिए, ये मैं आपके लिए लाया हूँ, ऊनी ड्रेसिंग गाउन है। यानी कि सबसे पहले भूषण ने अपना गिफ्ट दिया ही कि ये मैं आपके लिए लाया हूँ, ये गाउन है, ऊनी ड्रेसिंग गाउन है, मॉर्निंग में के लिए टाइम पहना जाता है। आप सवेरे जब दूध लेने जाते हैं अब्बा, फटा फुलोवर पहन कर जाते हो, जो बहुत बुरा लगता है। यानी कि सुबह सुबह जब दूध लेने जाते हैं तो आप फटा हुआ पुलोवर पहनते हैं, उसकी जगह आप इसे पहनिएगा, आप इसे पहनकर ही जाया कीजिए। थोड़ा ना नुकुर करने के बाद यशोधर बाबू ने पहनते हुए कहा, अच्छा तो ये ठहरा ड्रेसिंग गाउन। उनकी आंखों में चमक सी आ गई। अब भाई उन्होंने बोला नहीं नहीं हमें नहीं पहनना, जी कहते हैं ना कोई गिफ्ट देता, नहीं नहीं हमें नहीं चाहिए, नहीं करना, तो उन्होंने नहीं नहीं किया, लेकिन उसके बाद उन्होंने वो ड्रेसिंग गाउन पहन लिया और पहनने के बाद बोले कि अच्छा ये होता है गाउन। उनको नहीं आइडिया था कि भाई गाउन क्या होता है, तो उनको तब ये चीज़ पता चली।
परंतु उन्हें यह बात चुभ गई कि उनका यह बेटा जो यह कह रहा है कि आप सवेरे दूध लाते समय इसे पहन लिया करें, वह यह नहीं कहता कि मैं दूध मैं ला दिया करूंगा। इस ड्रेसिंग गाउन में यशोधर बाबू के अंगों में किशन दा उतर आए थे, जिनकी मौत जो हुआ हो से हुई होगी। तो वो ड्रेसिंग गाउन उनको उन्होंने पहन तो लिया, लेकिन मन में एक चुभन थी। लड़का ये भी तो कह सकता था कि भाई सुबह आप मत जाया करो, अब ठंड होती है, मैं दूध ले आया करूंगा। वो ड्रेसिंग गाउन कहने लाने की बजाय अगर वो ये कहता कि मैं ला दूंगा दूध, तो शायद उन्हें ज़्यादा अच्छा लगता। ऐसा इसलिए था क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था कि उनके अंदर किशन दा उतर आए, ड्रेसिंग गाउन के साथ किशन दा आ गए, अर्थात किशन दा के जो संस्कार हैं वो उनको छोड़ नहीं पा रहे थे। तो ये थी पूरी कहानी, जहां पर आपने देखा कि किस तरह के द्वंद्व चले पूरी तरीके से। तो ये कहानी हमने यहाँ ख़त्म तो कर दी, लेकिन इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न भी हैं जो आपके लिए हम अगले वीडियो में लेकर आएंगे। तो ध्यान रखिए, ये जो पुस्तक है इसमें बहुत बड़ी-बड़ी स्टोरीज़ हैं जिनको हम पढ़ रहे हैं। ये One shot रिवीजन्स हैं, डिटेल में आप इनको ज़रूर पढ़िएगा और फिर उनको अगर आपको क्विक रिवाइज करना है तो ये वीडियोस आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो हमारा इसका एनसीईआरटी सॉल्यूशंस कराएगा, यानी कि बुक के पीछे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके हम सॉल्यूशंस आपके लिए लेकर आएंगे ताकि आपको आंसर्स ठीक से ये समझने में आसानी हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.